हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है Reet Designs में। तो आज मैं आपको दिखाऊंगी एक और पैंट का बहुत ही ब्यूटीफुल डिज़ाइन जिसे हम Pintucks और Cutwork के साथ रेडी करेंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने ये पैंट में से ही फैब्रिक लिया है और अभी मैं आपको दिखाती हूँ ये कितना चौड़ा है। लगभग आठ इंच चौड़ा है और लेंथ में जितनी हमारी पैंट की मोरी है ना, उससे लगभग पाँच इंच आपने ज़्यादा लेना है, क्योंकि Pintucks में दब जाता है, इसीलिए हमें फैब्रिक को ज़्यादा लेना पड़ता है। तो ये वाले फैब्रिक को हम उल्टा करके रखेंगे और इसको एक तरफ से ऐसे लगभग एक इंच हम ऐसे सीधा सीधा फोल्ड कर देंगे और यहाँ पे हम किनारी की Pintucks लगा देंगे। तो ये देखिए, ये एक Pintucks हमारी लग चुकी है और ये खोलने के बाद ऐसे आ जाएगी। और अब हमने लगभग आधे इंच का गैप लेना है Pintucks के बीच में ऐसे, और ऐसे ही फैब्रिक को सीधा सीधा फोल्ड करते हुए यहाँ पे भी किनारी की Pintucks लगा देंगे। तो दो Pintucks हमारी ऐसे लग चुकी हैं। ऐसे ही हमने अपने पूरे फैब्रिक के ऊपर Pintucks लगा लेनी है आधे आधे इंच के गैप पे। तो ये देखिए, सारे फैब्रिक के ऊपर हमने ऐसे Pintucks लगा ली हैं और अब हम इसको प्रेस कर लेते हैं। तो आयन करके हम एक तरफ Pintucks को बिठा लेंगे और इससे बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आ जाएगी। तो ये देखिए, मैंने इसको प्रेस कर लिया है अच्छे से और अब हम इसको साइड में करते हैं। तो ऐसे ही मैंने एक और फैब्रिक लिया है, सेम पैंट के साथ का ही फैब्रिक है और इस पर मैंने पेस्टिंग भी लगा ली है। और ये लगभग तीन इंच चौड़ा लिया है मैंने और लेंथ में जितनी भी हमारी palazzo pant की मोरी है ना, आपने उतना ही लेना है। और अब हमें इसे क-, इस पर Cutwork ड्रॉ करना है। तो पहले हम ऊपर से आधा इंच छोड़ के सीधा सीधा मार्क कर लेंगे इस तरीके से। आधा इंच हमें फैब्रिक को छोड़ के मार्क कर लेना है और अब हम ऐसे लगभग सवा इंच के गैप पे नीचे की तरफ भी सीधा सीधा मार्क कर लेंगे। इस तरीके से आप सवा सवा इंच के गैप पे मार्क कर लीजिए, फिर उसको सीधा सीधा मार्क कर दीजिए। तो ये वाली मार्किंग हमारी हो चुकी है। अब हमें इसी के अंदर ट्रायंगल वाला Cutwork ड्रॉ करना है। तो ऐसे हम पहली जो मार्किंग है वो डेढ़ इंच पे करेंगे नीचे से और ऐसे ही डेढ़ डेढ़ इंच पे मार्क करते जाएंगे। इस तरीके से आपको डेढ़ डेढ़ इंच के गैप पे मार्क कर लेने हैं नीचे की तरफ। और अब हम ऊपर की तरफ मार्क करेंगे। तो जो ऊपर की तरफ पहला मार्क है वो हम पौने इंच पे करेंगे, ऐसे एक से दो पॉइंट कम इस तरीके से। उसके बाद फिर से हम यहाँ पे डेढ़ डेढ़ इंच का गैप लेंगे।
सेम नीचे की तरह हमने ऊपर भी मार्किंग कर लेनी है। तो ये दोनों तरफ हमारी डेढ़ डेढ़ इंच के गैप पे मार्किंग हो चुकी है और अब हमें इनको मिलाना है। तो इस तरीके से इनको ट्रायंगुलर शेप में हम मिला देंगे ऐसे। तो ऐसे मार्क करने से बिल्कुल बराबर Cutwork ड्रॉ होता है। तो ऐसे हमारे Cutwork की पूरी मार्किंग हो चुकी है और अब हम इसको अपनी पैंट पे रख के स्टिच करेंगे, लेकिन पहले इस तरफ से इसको फोल्ड करेंगे। लगभग आधा इंच हम फैब्रिक को इस तरीके से फोल्ड करेंगे और यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। तो ऐसे ये वाली सिलाई हमारी लग चुकी है और अब हम ये वाले Cutwork को अपनी पैंट के ऊपर रख के स्टिच करेंगे। तो पैंट की हम सीधी साइड ही लेंगे, नीचे मोहरी वाली साइड, और Cutwork को इसके ऊपर ऐसे उल्टा करके रखेंगे। और अब हम अपनी मार्किंग के बिल्कुल ऊपर ऊपर सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए, ये सिलाई हमारी ऐसे लग चुकी है। और अब हमने क्या करना है, इस वाली साइड से, बाहर वाली साइड से हम बीच वाले फैब्रिक को कट कर देंगे। और लगभग एक एक पैर का मार्जिन लेना है, हमें ज़्यादा नहीं लेना है। इस तरीके से आप सिलाई के साथ साथ एक एक पैर का मार्जिन लेते हुए बीच वाले फैब्रिक को कट कर दीजिए। तो ऐसे हमने बीच वाले फैब्रिक तो कट कर दिए हैं और अब हमें बिल्कुल इसके सेंटर में यहाँ पे कट लगाना है। कट आपकी सिलाई तक लगे, लेकिन सिलाई ना कटे, ये ध्यान से लगाएं। तो कट भी हमारे लग चुके हैं और अब हम अपने Cutwork को पलटेंगे। तो आप ऐसे किसी भी पिन या सिलाई की मदद से इसको पलट सकते हो और इसका कोना जो है वो बाहर की तरफ निकाल सकते हो आसानी से। तो ये देखिए, एक कोना आ गया है, ये देखिए। और ऐसे ही हमने अपने सारे Cutwork को पलट लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे Cutwork को पलट लिया है और इसको अच्छे से प्रेस भी कर लिया है। और देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है हमारे Cutwork में। तो ये देखिए, ऐसे हमारा Cutwork भी रेडी है और Pintucks वाला पैटर्न भी रेडी है। तो पहले हम Pintucks वाले पैटर्न को नीचे से फोल्ड करेंगे। तो इसको फोल्ड करने के लिए इसके जितना ही चौड़ा और इसके जितना ही लंबा हम एक और फैब्रिक लेंगे। तो मैंने बिल्कुल इसके जितना सेम फैब्रिक ले लिया है। तो अब हम ये वाले फैब्रिक को सीधा करके रखेंगे और Pintucks वाले फैब्रिक को इसके ऊपर उल्टा करके, और यहाँ पे आधे आधे इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा देंगे।
इस तरीके से ये सिलाई हमारी लग चुकी है और अब हम इसको पलट लेते हैं और हम इसको यहाँ से ऐसे अच्छे से प्रेस के साथ बिठा लेंगे। और मैंने इसको यहाँ से प्रेस के साथ बिठा लिया है और अब हम यहाँ पे कोई भी सिलाई नहीं लगाएंगे नीचे की तरफ। और मैंने इसको ऊपर की साइड से यहाँ से इंटरलॉक कर लिया है फिनिशिंग के लिए। तो पैटर्न की ये इंटरलॉक वाली साइड को हम Cutwork के नीचे इस तरीके से रखेंगे और जहाँ पे हमारा Cutwork वाला मार्जिन ख़त्म हो रहा है ना, वहाँ पे हम सिलाई लगा देंगे ऐसे। इस तरीके से आप सीधी सीधी सिलाई लगा दीजिए। तो अब ये वाली सिलाई भी हमारी लग चुकी है और अब हमने बिल्कुल अपने Cutwork के साथ साथ सिलाई लगानी है इसके किनारे किनारे। तो ऐसे हमने बिल्कुल अपने Cutwork के किनारे किनारे पे भी सिलाई लगा ली है। और अब हमने क्या करना है, ये जो ट्रायंगल के किनारे हैं ना, यहाँ पे हम स्टोन पेस्ट करेंगे। इस तरीके से किनारे किनारे पे हम ये वाइट कलर के स्टोन पेस्ट कर देंगे। इससे हमारा ये डिज़ाइन जो है वो और भी खूबसूरत लगेगा। तो ये देखिए स्टोन भी ऐसे हमारे पेस्ट हो चुके हैं। और अभी मैं आपको दिखाती हूँ हमारे बॉर्डर की कितनी लेंथ रेडी हुई है। तो ये लगभग पाँच इंच रेडी हुई है। आपने Cutwork के नीचे से नापना है। तो हमारी ये बॉर्डर की लेंथ पाँच इंच है। आपने अपनी जो पैंट है वो पाँच इंच कम कट करनी है। तो अब हम इसको फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं। तो देखिए कितना ब्यूटीफुल डिज़ाइन ऐसे हमारा ये तैयार हुआ है। तो पहनने के बाद हमारा ये डिज़ाइन कुछ ऐसे आ जाएगा। अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको Like और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.